नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel HP job alert में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे jail vibhag bharti 2021 के बारे में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जेल विभाग में अनुबंध के आधार पर भरे जाएंगे तीन सौ चौरानवे पद। दोस्तों, राज्य ब्यूरो शिमला प्रदेश के जेल विभाग में बॉर्डर की तीन सौ चौरानवे पदों पर भर्ती होगी। इसमें पुरुष बॉर्डर के 370 व महिला बॉर्डर के 24 पद हैं। इस संबंध में भर्ती एवं पदोन्नति नियमों में संशोधन किया गया है। पहले ये नियम 2014 में बनाए गए थे। दोस्तों, बॉर्डर की भर्ती जो कि मेल 370 रहेंगे और 24 जो है फीमेल के इसमें पोस्ट रहेंगी। और अब ये आर एंड पी रूल्स 2020 के नाम से कहलाएंगे। यह भर्ती अनुबंध के आधार पर होगी। गृह विभाग ने अधिसूचना इसकी जारी की है। इसके अनुसार कारागार एवं सुधारात्मक सेवाएं जेल में भर्ती एवं पदोन्नति नियमों में बदलाव किया गया है। सामान्य वर्ग के लिए इसकी जो आयु सीमा है वो 18 से 23 वर्ष होगी और S C S T O B C के लिए 18 से 25 वर्ष होगी। होम गार्ड्स के लिए ये 20 से 28 वर्ष होगी और पहले ग्राउंड टेस्ट होगा, उसके बाद जो इसमें उत्तीर्ण रहेंगे अभ्यर्थी वो परीक्षा मतलब पहले आपका ग्राउंड होगा, उसके बाद इसमें रिटर्न एग्ज़ामिनेशन होगा। तो इसमें लिखित परीक्षा 85 अंकों की होगी और अंग्रेजी भाषा, हिंदी भाषा, सामान्य ज्ञान, गणित एवं विज्ञान और तर्क क्षमता के सतारह सतारह सवाल पूछे जाएंगे। इसमें साक्षात्कार नहीं होगा। पंद्रह अंक दस्तावेजों पर मतलब पंद्रह आपके मार्क्स डॉक्यूमेंट्स के होंगे। और भर्ती कमेटी के अध्यक्ष वरिष्ठ सहायक महानिरीक्षक अथवा उप महानिरीक्षक होंगे, जबकि जेल अधीक्षक डीजीपी के द्वारा नामित एसएसपी, एएसपी अथवा डीएसपी रहेंगे, इसके सदस्य होंगे। इसमें जो वेतन रहेगा आपका सात हज़ार आठ सौ दस रुपये मासिक वेतन मिलेगा और बाद में सरकार की नीति के अनुसार नियमित भी हो सकेंगे। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।